क्या देवी शक्ति इन तीनों देवताओं ब्रह्मा, विष्णु, महेश से अलग है? अगर अलग है तो इन देवियों का अस्तित्व क्या है, और अगर अलग नहीं है तो ये देवियों को और इस प्रकृति को किस प्रकार रिप्रेजेंट करती है? आज बड़े दुख की बात है कि कई समाज जो हमारे ईश्वरों में भी रैंकिंग और ग्रुप सिस्टम ला चुके हैं, वे मानते हैं कि देवी शक्ति परम निराकार ईश्वर की इन तीन साकार रचनाओं यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश से भी बड़ी है। तो क्या ये सच है? खैर, हमारी देवियों का इस शक्ति शब्द से क्या लेना देना है? शक्ति शब्द से ही shaktipeeth बने। शक्ति के पीठ बनने का मुख्य कारण क्या है? इन सारे क्वेश्चंस को समझने के लिए हमें शक्ति शब्द के काफी अंदर प्रवेश करना होगा। पर यहाँ पर मैं आप सभी से यह बात कहना चाहता हूँ कि जब हमें श्रीमद् वाल्मीकि रामायण पढ़ने का सौभाग्य मिला तो हमने देखा कि गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित हमारी इस श्री रामायण में कई स्थानों पर हिंदी के स्थान पर उर्दू, अरबी एवं फारसी शब्दों का समावेश किया गया है, जबकि हमारी हिंदी शब्दकोश विश्व में सबसे बृहद शब्दकोश है। हिंदी भाषा का जन्म संस्कृत से ही हुआ था। हमें प्रतीत होता है कि संस्कृत से हिंदी भाषा में अनुवाद करते समय इन उर्दू, अरबी या फारसी शब्दों का एक षड्यंत्र के रूप में हमारी रामायण में समावेश किया गया है। ऐसा षड्यंत्र क्यों किया गया होगा, ये बड़ा सोचनीय प्रश्न हमारे सामने आ खड़ा हुआ था और जिस पर आज तक इसे पढ़ने वाले धर्म गुरुओं या अध्ययन करने वालों का ध्यान क्यों नहीं गया, ये तो रिलीजियस व्यू पॉइंट से एक बहुत ही गंभीर मैटर है। हमारी पूज्य श्रीमद् वाल्मीकि रामायण में इतनी प्रकार की त्रुटियां देखकर हमारा मन खिन्न हो गया था। अतः हमने इन त्रुटियों को सुधारना अपना दायित्व समझा और अपनी पूज्य श्रीमद् वाल्मीकि रामायण को संशोधित करके उसका पुनर्लेखन किया है। हम अपने सभी व्यूअर्स से अनुरोध करते हैं कि कृपया कर इस पुण्य कार्य में हमारा सहयोग दें। नमस्कार दोस्तों, सीमान संग्रह में आपका स्वागत है। दोस्तों, फिजिक्स में शक्ति को ऐसे कैलकुलेट करते हैं, power is equal to work done upon time. Physics में ये फॉर्मूला पावर की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग दिया गया है। मतलब शक्ति या पावर वह एक दर है और जिस दर पर कोई कार्य किया जाता है या ऊर्जा ट्रांसफर होती है, यानी किसी भी कार्य को करने के लिए नियत समय में कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है या कितनी ऊर्जा खर्च होती है। ये तो है भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स का सबसे बेसिक सिद्धांत। पर जब हमें शक्ति को देखना हो तब हम उसे कैसे देख सकते हैं? कलयुग का मनुष्य जैसे ईश्वर को नहीं देख सकता, वैसे ही शक्ति को भी नहीं देख सकता। वह सिर्फ उसे अनुभव करके देख सकता है। ब्रह्मांड में और इस प्रकृति की हर एक जीवित कण में शक्ति वास करती है। मरे हुए दिमाग और मरे हुए शरीर में शक्ति वास नहीं करती। बहुत ही साधारण शब्दों में कहूं तो शक्ति एक बहुत बड़ी ऊर्जा का स्रोत है जो हम मनुष्यों को कोई भी कार्य करने या विचार करने की शक्ति प्रदान करती हैं। वास्तव में महाशक्ति ही परब्रह्म परमात्मा है जो विभिन्न रूपों में लीलाएं करती हैं। इन्हीं की ऊर्जा शक्ति से ब्रह्मा जी विश्व की उत्पत्ति करते हैं, इन्हीं की शक्ति से श्री विष्णु सृष्टि का पालन करते हैं और शिव जी जगत का संहार करते हैं। अर्थात आदि शक्ति ही सृजन, पालन और संहार करती है और इन तीनों देवों की अर्धांग यानी ये अर्धांगिनियां इसी आदि शक्ति की ऊर्जा को साकार रूप में रिप्रेजेंट करती हैं। यहाँ कोई बड़ा या छोटा नहीं है, सभी के अपने निर्धारित कार्य हैं और ये सभी मिलकर ही इस ब्रह्मांड को संचालित करते हैं। ये ही पराशक्ति है, मतलब जो सबसे परे है और उत्तम है। ये ही पराशक्ति अपने साकार रूप में नवदुर्गा और दस महाविद्या है। अन्नपूर्णा, ललितांबा, गायत्री, भुवनेश्वरी, काली, तारा, बगला, षोडशी, त्रिपुरा, धूमावती, मातंगी, कमला, पद्मावती, दुर्गा आदि इन्हीं के रूप हैं। ये शक्ति ही नर और नारी एवं माता, धाता तथा पितामह है। वैसे तो ये संपूर्ण संसार ही देवीमय है, अर्थात सनातन संस्कृति में संसार की हर श्रेष्ठ गुणों वाली स्त्री देवी ही कंसिडर की जाती है और एक माँ अथवा पत्नी यानी देवी ही अपने भ्रूण की अपनी ही ऊर्जा शक्ति से उसका पोषण करती है और नौ माह के बाद देवी माँ की उस ऊर्जा शक्ति से पुष्ट होकर हम जन्म लेते हैं। वैसे तो शक्ति की परिभाषा बहुत ही डीप है, लेकिन मैंने आपको सरल शब्दों में समझाने का प्रयास किया है। जैसा अभी हमने समझा, सृष्टि के कण कण में उन्हीं आदि शक्ति का निवास है, परंतु कुछ स्पेसिफिक प्लेस, दिव्य क्षेत्र ऐसे भी हैं जहां देवी चिन्मय रूप से विराजती है और वहां विराजने के कारण उनके आसपास के स्थान भी ज्ञान स्वरूप हो गए हैं। शक्ति के इन्हीं स्थानों को देवी उपासना में shaktipeeth की संज्ञा दी गई है। इन स्थलों पर पूजा, उपासना तथा साधना का विशेष महत्व है, जहां साधकों को सिद्धि प्राप्त होती है। इसी कारण वे स्थान पूर्ण रूप से शक्ति के पीठ यानी उनके केंद्र बन गए। इस प्रकार संपूर्ण भारत माता विद्या, उपासना और साधना का केंद्र बन गई। जैसे शक्तिपति भगवान शंकर जिस प्रकार प्राणियों के कल्याण के लिए विभिन्न तीर्थों में पाषाण लिंग रूप में आविर्भूत हुए, उसी प्रकार अनंत कोटि भगवती शक्ति भी लीला पूर्वक विभिन्न तीर्थों में भक्तों पर कृपा करने हेतु पाषाण रूप से शक्तिपीठों के रूप में विराजमान है। तो आपको ये शक्ति शब्द थोड़ा बहुत तो समझ में आ ही गया होगा। चलिए अब उस कथा को जानते हैं कि अनंत शक्ति पीठों के रूप में क्यों और कैसे विभाजित हुई।